चतिसगर के मावाद आतंकवाद से प्रभावित जिले में कमजोर आर्थिक सिती वाले परिवारों के बच्चों के लिए सरकार ने बड़ा ऐलान किया है ऐसे बच्चों को तक्नीकी एवं व्यवसाइक उच्चे शिक्षा के बेहतर अफसर दिलाने के लिए सरकार ब्याज मुक्त रिण देने जा रही है इस घोशना के साथ ही अब इन क्षेत्रों के चात्रों को बेहतर शिक्षा और रोजगार के अफसर मिल सकेंगे देखिए चात्रों सरकार ने नक्सल पहुत जीलों के चात्रों के लिए एक बड़ी रहत की भोशना की है यह ख़बर उन चात्रों के लिए है जो पढ़ाई का खर्चा नहीं उठा पाते थे अब उन जीलों के विद्यार्तियों को सिच्छा के लिए ब्याज रहित रिण मिलेगा चात्रों के उज्वल भविशे के लिए 36 गड़ सरकार का बढ़ा कदम नकसल प्रभविशेत्र के छात्रों को मिलेगा शिक्षा के लिए ब्याज मुक्त रिण 17 जीलों के छात्रों को मिलेगा चार लाख रुपे तक का रिण मुख्यमंत्री उच्च शिक्षा रिण ब्याज अनुदान योजना के तहर लाभान्वित होंगे छात्र ये योजना 35 तकनिकी और अन्य व्यावसाइक पाठ्यक्रमों को करती है कवर सरकार की कोशिश युवा नकसलवाद की तरफ प्रभावितना होकर कैरियर पर करें फोकस 36 गड के नकसल प्रभावित जिलों में कमजोर आर्थिक इस्तिती वाले परिवारों के पच्चों को तकनिकी एबम वैवसाइक उच्च शिक्षा के बहतर अफसर दिलाने के लिए ब्याज मुक्त रिण दिया जाएगा इन जिलों में अधिक से अधिक विद्यार्थियों को मुख्यमंत्री उच्च शिक्षा रिण ब्याज अनुदान योजिना के तहत लाभानवित करने और इसके लिए विशेश अभियान चलाने के निर्देश अधिकारियों को दिये गए हैं नकसल प्रभावित 17 जिलों के विद्यार्थियों को 4 लाख रुपे तक का ब्याज मुक्त रिण और शेश जिलों के विद्यार्थियों को एक प्रतिशत ब्याज पर रिण 36 गड़ सरकार देगी ये योजना 35 तकनिकी और अन्य वैवसाइक पाठेकरमों को कवर करती है जिनमें डिपलोमा, सनातक और पीजी इस्तर के पाठेकरम शामिल हैं बस्तर के छात्र काफी खुश हैं वो 36 गड़ सरकार को धन्देवाद कह रहे हैं ब्याज नहीं लग रहा है लोगने में तो अच्छी बात है और पास कि और परेंचेब बिन अटेंशन के पढ़ सकते हैं मैं मोधी और विष्नोदेव साय को धन्यवाद करती हूं कि उन्होंने इतना अच्छा योजना कल निकाला जो सभी छात्रा हैं उनको बहुत तकलीफ होती थी ब्यास देने में और उन सभी के लिए माफ होगा, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद वही बस्तर से आदिवासी नेता महेश कारणा कह रहे हैं कि 36 गट सरकार ने बस्तर के बच्चों की पढ़ाई के बारे में सोचा है इससे बस्तर में आदिवासी बच्चों को पढ़ाई करने में अब दिक्कत नहीं होगी सरकार को मैं धन्यवाद जावित करता हूँ इस योजना के तहट शिक्षा रिण सबसिडी के लिए अधिक तमसीमा 4 लाग रुपे निर्धारित की गई है योज छात्रों को उच्चे शिक्षा प्राप्त करने के लिए आवश्यक वित्य सहायता प्रतान करेगी इसके तहट सरकार की कोशिश है कि युवा नकसलबाद की तरफ प्रभावितना होकर कैरियर पर फोकस करे ऐसे में महंगे कोर्सेस या कॉलेज उनके लिए बाधा ना बने इसलिए हायर एजुकेशन के लिए इंट्रेस्ट फ्री लोन दिया जाएगा सरकार की इस प्रयास से नकसलब प्रहवित छेत्रों में सिच्छा की पहुंच और गुडवत्ता में सुधार होगा जिससे इन छात्रों के प्रतिभान छात्रों के लिए आगे बढ़ने के लिए नए उसर खुलेंगे जिससे वह राज और देश में विकास में अपना अहम यगदान देंगे अपने सेयोगी अंकित के साथ सोमेज पटेल डीडी नियूस रायपूर चतिसगड